कि आदेनी बंदुगां कि आदेनी उप्राश्पति जी कि आदेनी स्पीकर महुद आए आज हम कि यहां से बिदाई लेकर के नए भवन में जा रहे हैं संस्वत के नए भवन में बैठने वाले और ये शूब है गणेश चतुर्थी के दिन बैठ रहे हैं लेकिन बैए एक आप दोनों महनुभावों को एक प्रांथना कर रहा हूं एक विचार आपके सामने रख रहा हूं मैं आशा करता हूं कि आप दोनों मिल करके उस विचार पर जहां भी जरूत पड़े मंधन करके कुछ निर्णे अवस करिए और मेरी प्रांथना है मेरा सुज है कि अब हम जब नए सदन में जा रहें तब इसकी गरिमा कभी भी कम नहीं होनी चाहिए इसे सिर्फ पुरानी प्रांवलामेंट कहकर के छोड़ दें ऐसा नहीं होना चाहिए और इसलिए मेरी प्रांथना है कि भविष्य में अगर आप सहमेती दे दुनों महावन भाव तो इसको संविधान सदन के रुप में जाना जाए ताकि ये हमेशा हमासे रक्स के लिए हमारी जीवन प्रेना बनी रहेगी और जब संविधान सदन कहेंगे तब उन महापुर्शों का याद भी उसके साथ जुड़ जाएगी जो कभी समिधान सभा में यहां बैठा करते थे गणमान ने महापुर्श बैठा करते थे और इसलिए भावी पीडी को यह तोफा भी देने का आफसर हमें जाने नहीं देना चाहिए क्योंगे